अगर दोस्तों आप लोगों ने कोई मारुति की कार परचेज करी है ना, आप लोगों को जानना था कि जो ये SmartPro studio system है, स्मार्ट प्रो या SmartPro प्लस कैसे काम करता है, तो आज इस वीडियो में आपको पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि कैसे सिस्टम काम करता है, क्या क्या इसमें हिडन फीचर्स है एंड इसकी मदद से आप क्या क्या एनालिसिस कर सकते हैं अपनी कार की ड्राइविंग का, कैसे आप गाड़ी चला रहे हैं, कैसे आप बेटरमेंट कर सकते हैं अपनी ड्राइविंग से रिलेटेड। तो इसमें भर भर के फीचर्स आते हैं, आपको एक एक करके सारे एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे पहले आपको कुछ बेसिक इसकी सेटिंग बता देता हूँ, कैसे कैसे इसकी सेटिंग्स है। यहाँ आप देख सकते हैं ये आ रही है इसकी मेन स्क्रीन एंड आप अगर आप लोगों को कहीं बाई चांस स्क्रीन को बंद करना है तो इसको सिंपली क्या करना है, जो पावर बटन है इसको आपको थोड़ी देर तो दबाओगे तो ये स्क्रीन है वो ऑफ हो जाएगी। तो देख सकते हैं स्क्रीन ऑफ हो गई, थोड़ी देर तो दबाया, आप सिंगल क्लिक करोगे तो खुल जाएगी। एंड अगर आपको इसकी वॉलपेपर सेटिंग पे जाना है, मतलब आपको स्क्रीन सेवर बेसिक इस, उस वाले स्क्रीन पे जाना है, तो एक बार प्रेस करोगे जो भी आपने स्क्रीन वॉलपेपर लगा रखा होगा वो यहाँ पर आ जाएगा। चलिए, तो बहुत बेसिक सेटिंग हो गई। अब लेके चलता हूँ आपको जितनी भी मेजर मेजर सेटिंग्स है इसकी। तो सबसे पहले ये कुछ बेसिक सेटिंग्स आती है आपकी स्क्रीन पे, आप देख सकते हैं इस साइड आपके जो है जो आपकी माइलेज है, एवरेज है एंड जो रेंज है गाड़ी की वो एमआईडी के साथ साथ आपका इधर भी शो करता है, साथ ही साथ आपको टाइम भी दिखाता है एंड साथ ही साथ आपको जो भी आपका ऑडियो वीडियो चल रहा होगा वो ए भी यहाँ पे दिखाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल गाना चला रहा हूँ तो उस गाने का नाम वगैरह लिख कर आ रहा होगा। ये बेसिक सेटिंग है। अब अगर आपको ये सेटिंग चेंज करनी है तो आपको सिंपली क्या करना होगा, यहाँ जाना होगा और यहाँ देख सकते हैं हम नीचे ऑप्शन आ रहा है एडिट होम स्क्रीन का, इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से अपनी जो जो भी सेटिंग है देख सकते हैं, जैसे इधर उधर करना है, बहुत बेसिक सेटिंग है, कुछ आप ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते, तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब आपको दिखाता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स जो बहुत काम की आपके लिए एंड जब भी आप कार ड्राइव करें तो आपको बहुत मदद करेगी। सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग क्या आती है, जब सिस्टम सेटिंग में जाएं आप इधर देखेंगे एट्यूनेटिव वॉल्यूम ड्यूरिंग रिवर्स। तो जब भी क्या होता है, जैसे कोई बहुत हैवी म्यूजिक प्ले कर रहे हैं एंड आपको जब आप रिवर्स करते हैं तो आपको मेक श्योर करना है कि जो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स की जो वॉल्यूम है जो बीप करते हैं वो आपको अच्छे सुनाई दे। तो जब भी आप रिवर्स मारेंगे तो गाड़ी अपने आप क्या करेगी, वॉल्यूम जो आपकी म्यूजिक की है वो कम कर देगी, जिस वजह से आपको जो सेंसर्स की बीप है वो ज़्यादा अच्छी सुनाई देगी। तो आप ये सेटिंग हमेशा ऑन करके रखिए, बहुत अच्छी सेटिंग होती है। अब दोस्तों मैं एक और सेटिंग की बात करता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग की बात करता हूँ इसमें, वो ये है कि जैसे आप ये देख सकते हैं यहाँ पे एवरेज और रेंज वाला ऑप्शन आ रहा है। अब अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन खुल के आ जाएंगे, जिसमें आपको एक एवरेज स्पीड आ रही है आपकी जो भी अभी तक आपने गाड़ी चलाई, जैसे फॉर एग्जांपल ये गाड़ी मैं अब तक चला चुका हूँ 996 किलोमीटर, 4 किलोमीटर बचे हज़ार पूरे होने में। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरी अब तक की जो एवरेज स्पीड दिखा रहा है ये दिखा रहा है 26 किलोमीटर्स, ठीक है। तो इस तरह से आपकी बहुत ज़्यादा से ज़्यादा सेटिंग्स दिखा सकता है। अब मैं आपको दिखाता हूँ फ्यूल इकोनॉमी की सेटिंग। अब आप देख सकते हैं कि ये फ्यूल इकोनॉमी की सेटिंग है। अगर मैं यहाँ पे हिस्ट्री पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं कि इस, इस ये पिछले जो मेरी 5 ट्रिप्स होती हैं उसका ये मुझे एवरेज निकाल के देता है। आप देख सकते हैं इसने मेरे को किस हिसाब से एवरेज दिया है, 1.4, 15.7, 6, 19.3 एंड जो ट्रिप 5 है वो 20.9। तो देख रहे हैं कि आप धीरे धीरे जो गाड़ी का माइलेज है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। एंड इवन मुझे ये भी दिखाएगा कि मैंने गाड़ी कब कब रिफ्यूल करी है एंड वो सेटिंग्स भी यहाँ पे शो हो रही हैं। इस तरह की सेटिंग्स आप अपनी गाड़ी में फाइंड आउट कर सकते हैं। अब मैं एक और इम्पोर्टेंट फीचर दिखाता हूँ आपको। अब जैसे ये देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है व्हीकल कंट्रोल्स में, जहाँ पे आपको डोर अनलॉक वाला ऑप्शन है। तो आपने देखा होगा जब भी आप गाड़ी एक बार दबा के अनलॉक करते हैं तो केवल ड्राइवर साइड जो है वो अनलॉक होती है, बाकी जितने भी को पैसेंजर वाले डोर्स हैं वो नहीं होते हैं। तो आप इस वाली फीचर की मदद से आप वो वाली फंक्शन चेंज कर सकते हैं। जैसे मैंने अब ऑल डोर्स कर दिया तो सिंगल क्लिक दबाने से सारे डोर्स अनलॉक हो जाते हैं। तो आप ये सेटिंग्स भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं, वो काफ़ी अनोइंग होती है। अब एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे आप ये AC mode while idling stop, जब जैसे आप कोई ट्रैफिक में आके खड़े होते हैं, आपने न्यूट्रल कर दिया गियर, तो उसके बाद क्या होता है, ये जो आपका ऑटो स्टार्ट स्टॉप है ये स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ भी आपके पास तीन मोड्स है कि आप जब आइडलिंग स्टार्ट स्टॉप वाला फीचर ऑन हो जाए तो उस केस में आप जो एसी है उसकी फंक्शनैलिटी कैसी रखना चाहते हैं, स्टैंडर्ड रखना चाहते हैं, इकोनॉमी रखना चाहते हैं, कंफर्ट रखना चाहते हैं। तो बेसिकली ये आज जिस हिसाब से फीचर सेट करोगे तो अगर जैसी आप गाड़ी का जो, जो भी ठंडक है वो कम हो जाएगी तो उस हिसाब से इस फंक्शन की मदद से गाड़ी ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगी। जबकि आप अगर आप क्लच वगैरह भी नहीं दबाओगे तो वो सेंस कर लेगा कि अब गाड़ी का टेम्परेचर कम हो रहा है, क्योंकि गाड़ी आइडल स्टार्ट स्टॉप में बंद हो जाती है तो एसी बंद हो जाता है, तो वो सेंस कर लेगा इस सेटिंग की मदद से। अगर आप जैसे आपको कंफर्ट चाहिए तो वो मेक श्योर करेगा कि गाड़ी ज़्यादा देर बंद ना हो। अगर वो सेंस कर लेगा 15-20 सेकंड से ऊपर बंद हो रही है तो ऑटोमेटिकली जो है गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी एंड आपका एसी दोबारा से ऑन हो जाएगा। तो AC mode while idling start stop इस फीचर से आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा फीचर हो गया। एंड अब मैं अगर बात करूं कैसे आप अपने फ़ोन को कनेक्ट कर सकते हैं वाया ब्लूटूथ, तो उसके लिए बहुत सिंपल है। आपको पेयर डिवाइसेस में जाना है, प्लस वाला आइकन है, इस पर क्लिक करना है एंड आपको पेयर फ्रॉम फ़ोन कर देना है और ये जितनी भी सेटिंग्स हैं उनको आप ऑन कर दो। तो आप देख सकते हैं Maruti Suzuki is now discoverable and बहुत आसानी से आप जो भी आपका फ़ोन होगा उसमें आपको maruti suzuki लिख कर आ रहा होगा, आप सिंपली उस पर क्लिक करोगे एंड ये कनेक्ट हो जाएगा सीमलेसली। तो ये तो बहुत बेसिक बताया मैंने कैसे ब्लूटूथ से कनेक्ट करते हैं। जो नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें मैं आपको बताऊंगा कैसे आप एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले कनेक्ट कर सकते हैं वायरलेसली। और अगर आपको वॉल्यूम कंट्रोल यहाँ से नहीं करना है तो आप इवन अपने स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल से भी वॉल्यूम कंट्रोल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर मैं और म्यूजिक वगैरह की सेटिंग्स की बात करूँ तो इसमें आपका सकते हैं बेस मिड ट्रेबल को पूरा चेंज कर सकते हैं एंड यहाँ पे आपको कुछ इक्वलाइजर प्रीसेट्स भी देखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा कुछ इतनी कुछ खास सेटिंग्स यहाँ पे नहीं है। वॉइस असिस्टेंट वगैरह है कि आपको जैसे मैं बोलूँगा हाई सुजुकी।
Hi, what can I do for you?
तो देख सकते हैं हाई सुजुकी बोल के इसने जो है वॉइस असिस्टेंट इनेबल हो चुका है। तो इसको हटा देते हैं। तो आप इस तरह से अगर आपको हाई सुजुकी के अलावा कुछ और बोलना है तो भी वो कर देगी। उसके अलावा और अगर सेटिंग्स की बात करूं तो यहाँ पे आपको लास्ट सेटिंग जो है वो अलर्ट्स की देखने को मिल जाएगी। जैसे आपके फॉर एग्जांपल गाड़ी कोई व्हीकल आप वार्निंग्स देखना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल लो फ्यूल हुआ तो यहाँ पे तो बत्ती जल जाती है। उसके अलावा ये भी आपको अलर्ट देगा कि लो फ्यूल है, तो आप यहाँ भी कर सकते हैं। जैसे डोर कोई ओपन है तो यहाँ पे व्हीकल अलर्ट आएगा। जैसे यहाँ पे मुझे सीट बेल्ट की जो व्हीकल वो वार्निंग आती थी वो मुझे अजीब सी लगती थी, तो मैंने बंद कर दी। यहाँ पे देखो आईसी रोड की वार्निंग देगा, लो फ्यूल वगैरह की वार्निंग देगा, वो मैंने यहाँ बंद कर दिया। बट आप ये सब सेटिंग्स कर सकते हैं। दोस्तों आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी, थोड़ी सी हेल्पफुल होगी कैसे आप अपने स्मार्ट प्रो स्टूडियो को यूज कर सकते हैं। बहुत बेसिक सी फंक्शनैलिटी है बट इसमें फीचर्स काफी रिच है। एंड सबसे मेन बात, मुझे one of the smooth systems लगा जितने भी अभी गाड़ियों में मैं बैठा हूँ। तो आप बताइएगा कि आप लोगों को कैसी लगी वीडियो, एंड अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो डेफिनेटली आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल नहीं थी, अगर आपको अच्छी नहीं लगी तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, वो आपके थॉट्स हैं। इसी नोट पे दोस्तों me Harshit signing off, keep smiling, keep rocking and subscribe to all about cars channel.